बहुत बड़े किसी विद्वान से या व्यक्ति से या महिला से या पुरुष से जिसने अक्षर ज्ञान लिया हो, बचपन से डिग्रियाँ भी ली हों, बड़ी सारी किताबें पढ़ी हों, और उसे अगर भाव में प्रज्ञा यानी कि भाव और चिंता में प्रज्ञा यानी चिंतन ज्ञान और भावात्मक ज्ञान नहीं है, भाव का ज्ञान नहीं है, और उनसे अगर आप पूछेंगे कि बुद्ध के बारे में हमें दो शब्द बताइए, अगर उन्होंने पहले से अध्ययन नहीं किया है तो बुद्ध के बारे में जैसे ही आप उनसे पूछेंगे तो वो बुद्ध की दो तीन बातें आपको बताएंगे। पहली तो ये बताएंगे आपको कि बुद्ध का देवदत्त थे, एक देवदत्त ने दोनों भाई थे, बुद्ध और देवदत्त यानी Siddharth और देवदत्त। Siddharth ने एक हंस को देखा, देवदत्त ने उसको तीर मारा, Siddharth ने उसको तीर निकाला और घायल मरम पट्टी की, और देवदत्त उसको जब लेने के लिए आए तो Siddharth ने कहा कि ये मेरा है क्योंकि मैंने इसको बचाया है, और देवदत्त ने कहा कि मैंने इसको मारा है इसलिए ये मेरा है। दूसरी कहानी आपने सुनी होगी और चित्रमाला में देख देखी होगी, कॉमिक्स में देखी होगी, उसमें ऐसा है कि वो दिखाते हैं कि Siddharth एक रथ पर बैठे हुए हैं, आगे रथ रथ जा रहा है और वो पूछते हैं कि ये आदमी को चार आदमी लेके क्यों जा जा रहे हैं, एक अर्थी जा रही है वहाँ से, एक डेड बॉडी जा रही है, तो वो कहते हैं कि ये आदमी मर गया। एक आदमी आगे लाठी लेके जाता है तो वो पूछते हैं घोड़े वाले से कि ये क्या है, तो वो कहते हैं कि ये बूढ़ा हो गया है। एक आदमी बैठा बैठा खांस रहा है तो वो पूछते हैं ये क्या कर रहा है, तो वो कहते हैं कि ये बीमार है, खांस रहा है। तो ऐसे करके ये अवस्थाएं दिखाई जा जाती हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि पूरे भारत में ये कहानी लगभग लगभग सबको दिखाई जाती है और इस कहानी का अधिकतर पार्ट झूठा है, या मैं ये कहूँगा कि सारा का सारा पार्ट झूठा है। क्योंकि Siddharth ग्यारहवें जब ग्यारह साल के थे तो वो अपने खेतों में जाते थे और वहाँ पे वप मंगल उत्सव में जो धान बोने का उत्सव था, जो बड़े पैमाने पर वहाँ होता था, उस धान बोने के उत्सव में वो हल भी चलाते थे ग्यारह साल के। और वहाँ उन्होंने अपने स्वयं के मुंह से विनय पिटक में बताया हुआ है कि वो एक जम्बू के पेड़ के नीचे, जामुन के पेड़ के नीचे बैठ के उन्होंने पहली बार विपश्यना की। यही विपश्यना उनके ध्यान में बाद में आई, जब सब कुछ इन्फॉर्मेशन, जितनी जानकारी थी, जब जितना ज्ञान था वो खत्म हो गया, तब उन्होंने वो याद करके अपना ज्ञान निकाला, ऐसा उन्होंने बताया भी है। पहली बात। दूसरी बात यह है कि वो राजकुमार Siddharth नहीं थे, वो कुमार Siddharth थे, क्योंकि राज का, राजा का या राज्य का वहाँ पे कोई मतलब नहीं था, वो गढ़ राज्य था। गढ़ का मतलब सभी चलते थे, तो सिद्धोधन भी वहाँ पे राजा नहीं थे। और महल होने की जो कल्पना दिखाई जाती है और जो फोटो में दिखाए जाते हैं कि महल हैं और रंग बिरंगे आभूषण वाले कपड़े हैं, वो सिर्फ चित्रकार की काल्पनिक कल्पना है जिसमें वो खूबसूरत आज के हिसाब से बनाने की कोशिश करता है। क्योंकि महलों का या ईंट पकाने का या बड़े बड़े अट्टकाएँ बनाने का साधन उस समय नहीं थे।
और उनके पास खेत ज़रूर थे, जो कहते हैं कि उन्होंने बहुत मेहनत करके खेत बनाए थे, पत्थर वत्थर हटा के, और एक हज़ार हल उसमें चला करते थे एक साथ, जब वो एक साथ धान की बुआई करते थे। और सबसे बड़े वो वहाँ पे काश्तकार थे या खेतिए थे, यानी खेत के मालिक थे, और सबसे बड़े वहाँ के वो किसान थे। इसलिए शाक्य का मतलब सब्जी होता है, शाक्य वंश थे, और शाक्य वंश में सबसे बड़े वो शाक्य के ज़मीन के यानी खेतिए थे, ऐसा बताया जाता है। तो ये कहानी जो बचपन से हमारे दिमाग में डाली जाती हैं और जो कहानियाँ हमें चित्रों में दिखाई जाती हैं, इस कहानी, एक कहानी को दिखा के सारा का सारा धम्म छुपा दिया, एक झूठी कहानी को दिखा के सारा का सारा बुद्ध छुपा दिया। बाबा साहब अंबेडकर ने भी इस कहानी का कहीं जिक्र नहीं किया है और कोई ये कहानी कहीं त्रिपिटक में मिलती भी नहीं है, क्योंकि ये बड़े कमाल की बात है कि कोई व्यक्ति जो धम्म सिखा रहा है और जिसकी शब्दावली इतनी ज़बरदस्त है, भगवान बुद्ध की जो शब्दावली थी जिसमें शब्द सबसे ज़्यादा थे, शब्द संग्रह सबसे ज़्यादा थे और कई भाषाओं को वो जानते थे, और एक एक शब्द का उन्होंने मतलब बताया और कुछ नए शब्द भी उन्होंने बनाए जो बीच बीच में आते रहे। तो जो व्यक्ति इतने शब्दों का संग्रह रखता हो, इतनी बड़ी डिक्शनरी जिसके पास हो, वो व्यक्ति क्या ये नहीं जानेगा कि बूढ़ा क्या है, बीमार क्या है, ये व्यक्ति की अवस्था क्या है क्या नहीं है। जो ज्ञान प्राप्त करने के लिए जा रहा है और जिसको बता दिया कि इसका संपूर्ण शरीर बहुत अच्छा है और स्वस्थ है और जो रहता है, तो बड़ी काल्पनिक सी बात लगती है कि उनको ये पता ही नहीं है कि बूढ़ा कौन है, ये बीमार कौन है और ये जो मृत्यु है वो क्या है। ये बातें बड़ी अजीब सी लगती हैं क्योंकि ये बातें खास उद्देश्य से दी गई हैं, इसलिए ऐसी चित्रमालाओं, ऐसी कहानी अगर आपके सामने आती है तो उसमें सौ प्रश्न निकालिए और सौ प्रश्न पूछिए, सौ प्रश्न जानिए, तो आपको पता चलेगा कि ये चित्रमाला या ये जो कहानी है ये आपके दिमाग में या आपके बच्चों के दिमाग में क्यों डाली जाती है। और आज की डेट में बहुत साहित्य उपलब्ध है जो बिल्कुल सच्चा है, अच्छा है, फिर भी आप इसे खोजिए, देखिए, जानिए। धन्यवाद।